में हम डिस्कस करेंगे ICAI की एक बहुत इंपॉर्टेंट ANNOUNCEMENT जो हर एक CA Foundation एस्पिरेंट्स को, स्पेशली अगर मैं आपकी बात करूँ जो दिसंबर 23 में एग्जाम लिखने वाले हैं, उन्हें पता भी होनी चाहिए, साथ के साथ आप उसके लिए प्रिपेयर भी होने चाहिए। सर ये ANNOUNCEMENT पहले आ चुकी है बट आज इसकी इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है बिकॉज अगले दो से तीन दिन में ये इंप्लीमेंट होते हुए दिख रही होगी आपको ICAI के एंड से। बट उससे भी पहले हमने टेलीग्राम पे आपसे दो चीज़ें शेयर करी है ना। अब जो बच्चा टेलीग्राम पे नहीं है वो CTC Classes सर्च करेगा, जहां पर 44,000 से ज़्यादा बच्चे हैं, वो चैनल ज्वाइन करेगा। आइए, एक सेल ऑफ गुड्स एक्ट की हर वो केस स्टडीज है ना, फील ले पा रहे तुम, sales of goods act completely जितनी भी केस स्टडीज हैं उनका कंप्लीट प्रोसेस। इसके अलावा ये ऑलरेडी लगभग 9000 बच्चे इसको देख चुके हैं। इसके अलावा आज मॉर्निंग में हमने आपसे शेयर करी कंपनीज एक्ट 2013 की टॉपिक वाइज केस स्टडी, और मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आपने इसे प्रिपेयर कर लिया होगा, नोट्स भी बनाए होंगे कीवर्ड्स के साथ। चलिए अब आ जाते हैं जरा आपकी ANNOUNCEMENT पे। एक्चुअल में ANNOUNCEMENT है क्या? ये ANNOUNCEMENT है regarding mock test paper 1 and 2। इसको रीशेड्यूल करा गया था, पहले डेट कुछ और थी बट अभी जो डेट है वो, क्योंकि आज आपकी ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ नवंबर है, तो जरा ध्यान दीजिए मॉक टेस्ट का जो शेड्यूल है फर्स्ट सीरीज फर्स्ट, एक्चुअली हर अटेम्प्ट में दो शेड्यूल लगते हैं। अच्छा, आगे बढ़ने से पहले मैं आप सबसे कमेंट सेक्शन में दो चीज़ें जानना चाहूँगा। पहला, जो टेलीग्राम पे आपको दिखाया वो आपने शॉर्ट नोट्स बना के खुद से प्रिपेयर कर लिया कि नहीं, और दूसरा, क्या आप इंस्टीट्यूट के मॉक टेस्ट के लिए रेडी हैं? क्योंकि इसके लिए अगर आप रेडी हैं तो जो हम टेस्ट पेपर लेने वाले होंगे वो भी टेलीग्राम पर दिए जा रहे होंगे फॉर श्योर सभी बच्चों के लिए। और जो फ्यूचर से स्लॉट 1 और अगर 2 अनाउंस होता है तो उसके लिए जो होगा वो उनको सेपरेटली उनको दिया जाएगा। ठीक है, आ जाइए कॉमेंट में जरूर से बताइएगा। फर्स्ट थिंग, ट्वेंटी एट्थ ऑफ नवंबर को आपका फर्स्ट पेपर होना है जो कि अकाउंट्स का ऑब्वियस सी बात है, और सिंगल डे के गैप पे ट्वेंटी नाइन्थ को आपका बिजनेस लॉ का पेपर होगा। दोनों पेपर सब्जेक्टिव है, मतलब 3 घंटे 15 मिनट का टाइम मिलता है। अब देखिए यहाँ पर दो चीज़ें, अगर आप सेंटर पर जा सकते हैं नियर बाई, ज़रूर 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 जाके दीजिए, बहुत मतलब क्लियरली बोल रहा हूँ, कोई सेकंड थॉट नहीं। बट अगर आपसे सेंटर दूर है, 50 किलोमीटर, 100 किलोमीटर, 200 किलोमीटर, 400 किलोमीटर हो भी सकता है, इस केस में आप ऑनलाइन दीजिए पेपर, बिल्कुल उसी डिसिप्लिन में बैठ के, लेकिन पेपर जरूर दीजिए। ठीक है, बाकी डेट्स यहाँ लिख रखी हैं, और क्योंकि पेपर नंबर 3 एंड 4 ऑब्जेक्टिव होता है, एमसीक्यू बेस, तो 2 ही घंटे का टाइम मिलता है, रीडिंग टाइम भी नहीं होता है। पेपर जो आपका शेड्यूल सेकंड होगा मॉक टेस्ट पेपर का, वो फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर से स्टार्ट होने वाला है और नाइनटीन्थ ऑफ दिसंबर तक चलेगा। डेट्स वगैरह आपके सामने है, ये मैं आपको टेलीग्राम पर भी शेयर कर दूंगा। बट मैं आप जो सबको ये बातें कहना चाह रहा हूँ समझिए, ट्वेंटी एट्थ ऑफ नवंबर को पेपर है। मेरा आपसे एक बड़ा सीधा सा सवाल है, क्या होता अगर ये फाइनल पेपर होता, मार्क my word, क्या होता अगर ये पेपर फाइनल पेपर होता? तो आप सोचो आज ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ नवंबर है, तो ट्वेंटी एट्थ ऑफ नवंबर के लिए आप खुद को कैसे प्रिपेयर कर रहे होते अकाउंट्स के पेपर के लिए। Similarly along with accounts law भी कैसे प्रिपेयर करते, क्योंकि नेक्स्ट डे लॉ का पेपर है। हाँ, इसके बाद आपको गैप मिल जा रहा है अराउंड अराउंड 2 दिन का, है ना, या एक दिन का, तो इसके बाद आपका जब फर्स्ट दिसंबर को पेपर लग रहा है आपका मैथमेटिक्स का, तो आप इसको कैसे करते और इकोनॉमिक्स कैसे करते। एटलीस्ट आप पहला मॉक टेस्ट पेपर अभी सेकंड शेड्यूल के दिमाग से निकाल दीजिए, बिकॉज फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर तक से है। इसको आप प्लान कैसे करते, अगर आप फाइनल पेपर का माइंडसेट लेके इसको प्लान करेंगे और लिखेंगे, यकीन मानिए फाइनल पेपर में आपको इससे बहुत मदद मिलने वाली है। और मैं चाहता हूँ इस वीडियो को आप हर एक बच्चे से शेयर कर दीजिए, क्योंकि कई बार क्या होता है, ANNOUNCEMENT जिस डेट पर आई होती है उस डेट पे आपको इन्फॉर्म कर दिया जाता है, आप देख लेते फिर आप एकदम चिल करते हैं। आज वो मोमेंट है कि ट्वेंटी फिफ्थ को आपको पता लग रहा है, ट्वेंटी एट्थ को पहला अकाउंट का पेपर है, किस माइंडसेट से आप अप्रोच करने वाले हैं, अगर आप लिख सकें जरूर लिखें। That's all from my side. मुलाकात करूंगा शाम सात बजे। Thank you so much for coming children. तब तक के लिए ख्याल रखें, शानदार रहें, पढ़ते रहें, जितनी ज़्यादा पढ़ाई करते उतना करें, बिकॉज एग्जिस्टिंग कोर्स में सिर्फ ICAI के एंड से ये CA Foundation का लास्ट टाइम नहीं होना चाहिए, आपके एंड से भी होना चाहिए।